Hello students, my name is Saurabh और आज के इस वीडियो में हम class ninth exercise 7.1 triangles question number six से शुरू करने जा रहे हैं। इससे पहले की वीडियो में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके फाइव तक सॉल्व करा चुका हूं। अगर वो वीडियो आप लोग नहीं देखें क्लास नाइन्थ के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में ये दिया हुआ है A C equal to A E, A C का ये लेंथ जो है ए ई के इक्वल है और ए बी इक्वल टू क्या दिया हुआ है A D, A B equal to A D ये दिया हुआ है और दिया हुआ है angle B A D, B A D ये वाला एंगल किसके इक्वल है एंगल ई ए सी के, ई ए सी के। आपको प्रूफ करना है B C equal to D E. तो बी सी ये पूरा लेंथ यहाँ से यहाँ तक, तो बी सी किस ट्रायंगल में आ रहा है सबसे पहले ये देख रहे हैं ए बी सी ट्रायंगल में आ रहा है और डी किस ट्रायंगल में आ रहा है ए डी ई में आ रहा है। तो दोनों ट्रायंगल को क्या करेंगे कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर देंगे। तो लिखेंगे कैसे, in triangle A B C and triangle, दूसरा ट्रायंगल लेंगे ए डी ई। अब देखिए ए बी सी ट्रायंगल में ए बी का लेंथ किसके इक्वल है ए डी ई ट्रायंगल में ए बी इक्वल टू क्या है ए डी, तो ए बी इक्वल टू लिखेंगे ए डी गिवन में है। और ए बी सी ट्रायंगल में ए बी सी में ए बी सी ट्रायंगल का साइड क्या है ए सी, तो ए सी का लेंथ किसके इक्वल है और ए डी ई में देखिए तो ए डी ई में ए ई ये भी क्या है गिवन है। तो दोनों ट्रायंगल का दो साइड एक दूसरे के इक्वल है, ऑलरेडी गिवन है। और ये एंगल किसके इक्वल है इसके एंगल है, इस एंगल के इक्वल है। तो ये बीच वाले एंगल को क्या ले लेते हैं एंगल वन ले लेते हैं। तो हम क्या करेंगे बी ए डी इक्वल टू ये गिवन था, B A D equal to क्या है एंगल ई ए सी, दोनों तरफ एंगल वन प्लस कर देंगे। तो दोनों तरफ जो एंगल वन प्लस कर रहे हैं तो देखिए ये वाला angle B A D plus angle one, तो ये क्या बन जाएगा बी ए सी बन जाएगा। और इस वाले में भी हम प्लस वन कर रहे हैं तो ई ए सी, देखिए ई ए सी ये एंगल प्लस एंगल वन, तो क्या बन जाएगा E A D, angle E A D. और ये देख रहे हैं कि ये जो ट्रायंगल है B A C, B A C ये पूरा एंगल है, एंगल ए बी सी जो ट्रायंगल है इसी का ये एंगल है बी ए सी, और दूसरा ट्रायंगल क्या है ई ए डी, ई ए डी, तो ये पूरा एंगल है। तो दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएगा ऐसे ऐसे कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, क्योंकि इस ट्रायंगल में देख रहे हैं कि ये वाला साइड किसके इक्वल था इसके इक्वल, ये साइड इसके इक्वल, और इस ट्रायंगल का बीच वाला एंगल ये वाला एंगल किसके इक्वल हो रहा है इसके इक्वल हो रहा है। तो दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा।
तो लिखेंगे therefore triangle A B C congruent to triangle A D C A D E. Criteria क्या होगा? S S, side angle side criteria. तो जब दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा तो बी सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, जो प्रूफ करना था बी सी इक्वल टू क्या, डी। लिखेंगे सी पी सी टी। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।